नमस्कार, Nirman_ias में आप सबका स्वागत है और आज हम फर्स्ट-पास्ट-द-पोस्ट सिस्टम के विषय पर चर्चा करेंगे। इसके कुछ इनपुट हमने Rajya Sabha TV, Lok Sabha TV, the Hindu, PIB से लिए हैं। साथ ही Nirman_ias के भी कुछ इनपुट इसमें शामिल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह विषय। कोई भी देश जो जनप्रतिनिधित्व या लोकतंत्र पर आधारित हो, इसके द्वारा अपने प्रतिनिधि चयन हेतु चुनाव की प्रणालियां निश्चित की जाती हैं। सभी देशों द्वारा अपने देश में अलग-अलग चुनाव प्रणालियों को अपनाया जाता है। जब उनकी समस्याएं एवं सीमाएं सामने आती हैं तो उनमें परिवर्तन किए जाते हैं। यदि यह परिवर्तन ना हो तो लोगों का सही प्रतिनिधित्व नहीं हो पाता है। जान लेते हैं फर्स्ट-पास्ट-द-पोस्ट सिस्टम क्या है। फर्स्ट-पास्ट-द-पोस्ट चुनाव प्रणाली वह है जिसमें मतदाता एक मतपत्र पर अपनी पसंद के उम्मीदवार को वोट देता है। इस मतदान पद्धति में एक निर्वाचन क्षेत्र में सबसे अधिक वोट प्राप्त करने वाला उम्मीदवार विजेता बन जाता है। यह प्रणाली भारत में लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के प्रत्यक्ष चुनावों में उपयोग की जाती है। इसे सरलतम बहुमत प्रणाली भी कहा जाता है। FPTP की आलोचना क्या है, देख लेते हैं। यह प्रणाली सामान्यतः एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र प्रणाली से संबद्ध होती है। इसके अंतर्गत सर्वाधिक मत प्राप्त करने वाला उम्मीदवार निर्वाचित हो जाता है, भले ही निर्वाचन मंडल में काफी बड़े समुदाय ने उसके विरुद्ध मत दिए हों। अल्पसंख्यक समुदाय द्वारा निर्वाचित होने पर भी वह विरोधी मत रखने वाले बहुसंख्यक समुदाय का प्रतिनिधि बन जाता है। यह प्रणाली ब्रिटेन के समान द्विदलीय परंपरा के ही अनुरूप है, किंतु इससे कमजोर और अल्पसंख्यक दलों का सफाया हो जाता है तथा विभिन्न प्रकार के अल्पसंख्यक समुदायों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिल पाता है। यह प्रणाली प्राय मतदाताओं के ऐसे समुदायों को जिन्हें थोड़ा ही अधिक बहुमत प्राप्त है, सदन में बहुत बढ़ा चढ़ाकर दिखाने में सहायक बन जाती है। संपूर्ण मतदान के अनुपात में किसी दल को मिलने वाले कुल मतों द्वारा उस दल के जितने सदस्य न्यायता चुने जाने चाहिए उससे कहीं अधिक चुन लिए जा सकते हैं। कुछ राजनीतिक विचारकों एवं राजनेताओं ने यह सुझाव दिया है कि जिस दल की सम्मति से सरकार चलने वाली हो उसे कम से कम कुल मतदाताओं की बहुसंख्या का समर्थन तो प्राप्त होना ही चाहिए। इसी लक्ष्य को ध्यान में रखकर निर्वाचन प्रणाली में कुछ सुधार सुझाए गए हैं। पुनरावर्तित गुप्त मतदान प्रणाली इन सुधारों में से एक है। सबसे सरल तरीका वह है जिसका प्रयोग विधानसभाओं द्वारा किए जाने वाले चुनाव में किया जाता है। उदाहरणार्थ, अमेरिका के दलीय सम्मेलन द्वारा राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद के लिए खड़े होने वाले उम्मीदवारों के चुनाव में किया जाता है।
सर्वाधिक मत प्राप्त व्यक्ति की विजय की प्रणाली प्रायः सदैव सबसे बड़े दलों के अनुकूल, कमजोर एवं अल्पसंख्यक दलों के प्रतिकूल होती है। आनुपातिक प्रतिनिधित्व का सहारा लिए बिना ही इस प्रवृत्ति को दूर करने के लिए कुछ तरीके सुझाए गए हैं, किंतु इन सभी प्रणालियों के प्रयोग के लिए बहुसदस्यीय निर्वाचक क्षेत्र आवश्यक होते हैं। आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली क्या है, देख लेते हैं। सर्वाधिक मत प्राप्त व्यक्ति की विजय प्रणाली का अनुसरण सामान्यतः एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र में ही होता है, जबकि आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के लिए बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र अपेक्षित होते हैं। एक ही जगह आनुपातिक रूप में विभाजित नहीं की जा सकती है। किसी निर्वाचन क्षेत्र में प्रत्येक उम्मीदवार के लिए अथवा उम्मीदवारों को खड़ा करने वाली पार्टी के लिए मिले वोटों के अनुपात में ही जगह निर्धारित की जाती है। आनुपातिक प्रतिनिधित्व मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। पहला, एकल हस्तांतरणीय वोट, दूसरा, सूची प्रणाली। इन दोनों के भी अनेक रूप होते हैं। इन्हें एक दूसरे से भी मिला दिया जा सकता है अथवा फर्स्ट-पास्ट-द-पोस्ट प्रणाली में भी इनका मिश्रण किया जा सकता है। आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणालियों की विशेषता यह है कि जिसके द्वारा मतदाता या विभाजन निर्वाचित क्षेत्र में आनुपातिक रूप से प्रतिबिंबित होता है। इस तरह के प्रणालियों में सभी वोट परिणाम में योगदान देते हैं। आनुपातिक प्रतिनिधित्व के सबसे प्रचलित रूपों में सभी को बहुसदस्य मतदान जिलों के उपयोग की आवश्यकता होती है, क्योंकि एक सीट को आनुपातिक तरीके से भरना संभव नहीं है। वास्तव में पीआर के कार्यान्वयन जो आनुपातिकता के उच्चतर स्तर को प्राप्त करते हैं, उनमें बड़ी संख्या में सीटों वाले जिलों को शामिल किया जाता है। पार्टी सूची पीआर के साथ राजनीतिक दल उम्मीदवार सूची परिभाषित करते हैं और मतदाता सूची के लिए वोट देते हैं। प्रत्येक सूची के लिए सापेक्ष वोट निर्धारित करता है कि प्रत्येक सूची के कितने उम्मीदवार वास्तव में चुने जाते हैं। एकल हस्तांतरणीय वोट छोटे बहुसदस्य जिलों में उपयोग होता है, जिसमें मतदाता प्राथमिकता के क्रम में व्यक्तिगत उम्मीदवारों की रैंकिंग करते हैं। गिनती के दौरान उम्मीदवारों को निर्वाचित या निरस्त कर दिया जाता है। वरीयताओं के अनुसार अन्य उम्मीदवारों को स्थानांतरित कर दिया जाता है। एसटीबी मतदाताओं को पार्टी गाइडलाइनों में वोट देने और स्वतंत्र उम्मीदवारों को चुनने में सक्षम बनाता है। मिश्रित सदस्य आनुपातिक प्रतिनिधित्व, जिसे अतिरिक्त सदस्य प्रणाली भी कहा जाता है, एक द्विस्तरीय मिश्रित चुनावी प्रणाली है जो गैर आनुपातिक बहुपक्षीय चुनाव और दूसरा क्षतिपूर्ति क्षेत्रीय या राष्ट्रीय पार्टी सूची पीआर चुनाव का संयोजन करती है। मतदाताओं के पास आमतौर पर दो वोट होते हैं, एक एकल सदस्यीय जिले के लिए और दूसरा पार्टी सूची के लिए। पार्टी सूची निर्वाचित निकाय में पार्टियों के संतुलन को निर्धारित करने के लिए वोट देती है। FPTP और आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के बीच के तुलनात्मक रूप को देख लेते हैं।
आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली विधानसभा में अल्पसंख्यकों और छोटे दलों के प्रतिनिधित्व की अनुमति देते हैं। पीआर प्रणाली क्षेत्रीय मतभेदों को कम करता है तथा विभाजनकारी राजनीति व सांप्रदायिक राजनीति का भी अंत करता है। आनुपातिक प्रणाली में सभी लोगों का उचित प्रतिनिधित्व होता है, धन के प्रभाव पर रोक लगाई जा सकती है, महिलाओं को उचित प्रतिनिधित्व मिलता है। चलिए देखते हैं आज का प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, संभूत मतदान प्रणाली में मतदाता को चुनाव क्षेत्र में जितनी जगह होती है उतने ही वोट दे दिए जाते हैं। दूसरा, राज्यसभा के चुनाव आनुपातिक प्रणाली के आधार पर किए जाते हैं। तीसरा, लोकसभा व विधानसभा के चुनाव एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा किए जाते हैं। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? एक और दो, केवल दो, दो और तीन, उपरोक्त सभी। देखते हैं आज की मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है। भारत में लोकतंत्र वेस्टमिनिस्टर प्रणाली नहीं बल्कि हमारे ऐतिहासिक संदर्भों का आधुनिक प्रमाण है। उपरोक्त कथन की व्याख्या के साथ लोकतंत्र के बहुआयामी पक्षों के गुण दोषों का वर्णन कीजिए। इस वीडियो का पीडीएफ लिंक आप डिस्क्रिप्शन से प्राप्त कर सकते हैं और हम आशा करते हैं ये मुद्दा आपकी परीक्षा में मददगार साबित होगा। इस प्रकार के टॉपिक्स हम भविष्य में भी लाते रहेंगे। धन्यवाद।